नमस्कार, मैं हूं आदित्य कुमार और आप देख रहे हैं NOOK POST. जिनके घर शीशे के हों वो दूसरों के घर में पत्थर नहीं फेंका करते, लेकिन बॉलीवुड के कुछ लोग पत्थर फेंक रहे हैं। मैं जिक्र कर रहा हूं Kapil Sharma Show का, जहां पर Arnab Goswami का खुले तौर पर मजाक उड़ाया गया। अर्नब ने क्या किया था? उन्होंने ड्रग्स मंडली का पर्दाफाश किया था, sushant singh rajput के मौत की जांच की मांग की थी, लेकिन इस मुद्दे को कॉमेडी के तौर पे परोसकर खुद की TRP बढ़ा रहे हैं और खुद को पाक साफ साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। आप देखिए कि Kapil Sharma Show में कीकू शारदा, जो कि bharti singh के पति का रोल निभाते हैं, उन्होंने किस तरीके से Arnab Goswami का मजाक उड़ाया था। मुझे जग दो, जग दो, ड्रग्स दो, ये बातें की गई थी और Arnab Goswami काफी ज्यादा इंटरनेट पर वायरल हुए थे और लोग उनको ट्रोल कर रहे थे। लेकिन अब, अब लोग पूछ रहे हैं शारदा को, जी हां, कीकू शारदा को पूछ रहे हैं कि खुद आपके साथ काम करने वाले लोग ड्रग्स के शिकार हैं, ड्रग्स लेते हैं और ये 100% है, ये चीजें आपको पता होंगी, उसके बावजूद भी आपने अर्नब का मजाक उड़ाया और बॉलीवुड में जो ड्रग्स मंडली है उसको छुपाने की कोशिश की है। अब ऐसा लग रहा है कि Kapil Sharma की TRP अब गिरने वाली है। जी हां, Kapil Sharma के शो में ड्रग्स लेने वाले लोग और खुद वो लोग ऐसे लोगों का मजाक उड़ा रहे हैं जो कि ड्रग्स का विरोध कर रहे हैं, बॉलीवुड में जो काला धंधा चल रहा है उसके खिलाफ बातें कर रहे हैं और उन पर कॉमेडी बना के Kapil Sharma के शो में उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। लेकिन अब, अब ये क्लियर हो गया है कि जिस तरीके से बॉलीवुड में ड्रग्स का काला कारोबार चल रहा है उसमें ncb लगातार लोगों को पकड़कर सामने लाने की कोशिश कर रही है। लोगों को लगभग यही लग रहा है कि एक के बाद एक ड्रग्स लेने वाले लोग सामने आ रहे हैं, लेकिन हकीकत दोस्तों आपके कान को फाड़ देगा। जी हां, हकीकत यही है कि ncb भी बड़ी मछलियों को बचाने की कोशिश कर रही है। dipika padukone, उनको निमंत्रण देके उनके घर पर ncb जाती है, पूछताछ होती है, मेहमान नवाजी होती है, फिर उनको छोड़ दिया जाता है। लेकिन bharti singh जो कि टीवी के कलाकार हैं, लगभग छोटे कलाकार हैं, उनके घर पर बिना पूछे, बिना नोटिस के छापा मारती है और फिर उनको गिरफ्तार करती है। ऐसा लग रहा है कि बहुत बड़े ड्रग्स माफिया को उन्होंने गिरफ्तार कर लिया और कोर्ट से यह गुहार लगाता है ncb कि जनाब इनकी कस्टडी मुझे चाहिए। ऐसा लग रहा है कि बॉलीवुड का सबसे बड़ा ड्रग्स मा-, ड्रग्स माफिया ये bharti singh और harsh है। लेकिन दोस्तों आपको होशियार होने की जरूरत है। बॉलीवुड में बहुत बड़े-बड़े कलाकार ड्रग्स के लेन देन और ड्रग्स के धंधे में संलिप्त हैं और जिस तरीके से ncb के नाक के नीचे ये सब कुछ लंबे वक्त से चल रहा था, आपको नहीं लगता है कि ncb को यह पता होगा? हंड्रेड परसेंट है दोस्तों, उनको पता होगा। लेकिन मीडिया ने इन तमाम मुद्दों को पूरी दुनिया के सामने उछाला। Arnab Goswami ने पुरजोर तरीके से इस मुद्दे को अपने न्यूज में रखा और तब जाकर देश जगा और ncb हरकत में आई। लेकिन ncb चालबाजी यही कर रही है कि छोटी-छोटी मछलियां छियासी दशमलव पांच ग्राम गांजा जिनके घर में मिलता है, ncb कोर्ट से गुहार लगाती है कि मुझे इनकी कस्टडी चाहिए। लेकिन जो ड्रग्स ले रहे हैं, वाकई में ड्रग्स ले रहे हैं, जो वाकई में ड्रग्स माफिया है, उनको ncb कहीं ना कहीं बचाने की कोशिश कर रही है। बॉलीवुड के कुछ लोग भी होशियारी दिखा के खुद को बचाने की कोशिश में हैं और ncb भी ऐसे लोगों को बचा रही है जो ड्रग्स के बड़े माफिया है। देखना यह होगा कि देश के दबाव और मीडिया के दबाव के बाद ncb क्या वाकई में ऐसे लोगों को गिरफ्तार करेगी, ऐसे लोगों को सामने लाएगी जो वाकई में बॉलीवुड में सबसे बड़ा ड्रग्स माफिया है। जी हां, इस video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि बॉलीवुड की असली हकीकत पूरी दुनिया के सामने आ सके। video को लाइक कीजिए, आगे के अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।